Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में मैं आपको करवाने जा रही हूँ जो हमारा एट्थ क्लास की मैथ्स की बुक है, उसमें जो हमारा चैप्टर नंबर वन है स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट्स, ठीक है। worksheet-4 का क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। इससे पहले वाली जो वीडियोस है उनकी जो playlist है उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। अब हमारे पास देखो क्वेश्चन क्या है, find the least number which must be subtracted from six thousand two hundred three to obtain a perfect, perfect square. Also find square root of the number so obtained. <clears throat> तो यहाँ पर लिखा आया कि कौन सा, ऐसा कौन सा नंबर है जो हम इसमें से सब्ट्रैक्ट करें। इससे पहले वाली जो आपकी, अ, वर्कशीट थी उसमें आपके पास लिखा आया था कि किस नंबर से मल्टीप्लाई करें या किस नंबर से डिवाइड करें, ठीक है। आपके पास यही मतलब चार ही मैथमेटिकल ऑपरेशन है, अ, addition, subtraction, multiplication and division, ठीक है। अब इन्हीं का ही यूज करके आपको स्क्वायर मतलब परफेक्ट स्क्वायर में क-, कन्वर्ट करना है। जब भी आपके पास क्वेश्चन में लिखा है कि किस नंबर से मल्टीप्लाई या फिर किस नंबर से डिवाइड करें, तो आप कौन सा मेथड यूज करोगे, प्राइम फैक्टराइजेशन। जब आपके पास लिखा है कि एक ऐसा नंबर ढूंढो, उस नंबर को कि क्या नंबर ऐड करें, क्या नंबर सब्ट्रैक्ट करें, जब ये लिखा है तो आप कौन सा मेथड यूज करोगे, लॉन्ग डिवीजन मेथड। क्लियर है? तब कौन सा मेथड यूज करोगे, लॉन्ग डिवीजन मेथड। तो मीन्स हमें इस वाले जब हम, क्योंकि मुझे पता चल गया इन्होंने वर्ड यूज किया है सब्ट्रैक्टेड, तो इसमें कौन सा मेथड यूज करना है, लॉन्ग डिवीजन मेथड। तो अभी तो आप ये करो, जो भी आपको नंबर दिया हुआ है, जैसे यहाँ दिया है सिक्स टू ज़ीरो थ्री, ठीक है, तो इसका आपको क्या करना है, लॉन्ग डिवीजन से आप स्क्वायर रूट फाइंड करो पहले तो इसका, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हम इसका स्क्वायर रूट फाइंड करेंगे। तो, अ, आपको मैंने सिखाया था इससे पहले वाले वीडियो में कि जो भी आपके नंबर हैं आप उनकी पेयरिंग कर लो पहले तो, ठीक है। अब आप देखो आपको एक ऐसा नंबर ढूंढना है सिक्सटी टू से छोटा, कि या तो सिक्सटी टू ही आ जाए कि एक ऐसा नंबर ढूंढो जिसको खुद से मल्टीप्लाई करो सिक्सटी टू आए, लेकिन ऐसा नहीं आता क्योंकि एट को एट से मल्टीप्लाई करते हैं तो सिक्सटी फोर आता है, तो इससे छोटा नंबर लेना पड़ेगा, सेवन सेवन ज़ार फोर्टी नाइन, तो यहाँ पर सेवन लिखना पड़ेगा और यहाँ पर भी सेवन, सेवन सेवन ज़ार फोर्टी नाइन, ठीक है, क्लियर है। अब मुझे क्या करना है, <clears throat> सिक्सटी टू में से फोर्टी नाइन सब्ट्रैक्ट करने हैं। अब टू में से तो नाइन सब्ट्रैक्ट होते नहीं है, तो वन, वन बोरो किया, मीन्स ट्वेल्व में से नाइन माइनस करेंगे थ्री, यहाँ पर, अ, वन बोरो कर लिया था तो यहाँ फाइव रह गए थे, फाइव में से फोर माइनस किया तो वन। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, ये जो ज़ीरो थ्री हमारा ये पेयर है हम इसको नीचे ले आएंगे, ज़ीरो थ्री, ठीक है। अब जितना आंसर आया उसको टू से मल्टीप्लाई करो, सेवन टू ज़ार फोर्टीन, ठीक है। अब आपको यहाँ एक ऐसा नंबर लिख, अ, जैसे फोर्टीन आया ना आपका यहाँ पर, इसके यहाँ एक ऐसा नंबर लिखो और उसी से मल्टीप्लाई करो, या तो आपका वन थ्री ज़ीरो थ्री आ जाए, ठीक है। अगर ये नहीं आ रहा तो कोई बात नहीं, इससे थोड़ा छोटा आ रहा होगा, ठीक है। हम चेक करते हैं, ठीक है, हम चेक करेंगे कि कितना आएगा यहाँ पर। <clears throat> तो यहाँ हम कर लेते हैं एट से करके देख लेते हैं। Eight eight are sixty four four यहाँ पर सिक्स कैरी कर लेंगे। Eight four are thirty two thirty two में सिक्स ऐड करेंगे thirty eight. Eight one are eight eight में थ्री ऐड करो। वन वन एट फोर, ठीक है, थोड़ा छोटा है, एक और पे आगे चेक कर लो, वन, यहाँ नाइन और लगा के देख लो। नाइन नाइन ज़ार एट्टी वन, ठीक है, four nine are four nine are thirty six thirty six में आप ये फोर्टी फोर बन जाएगा, एट ऐड करेंगे तो। नाइन वन ज़ार नाइन और ये कितना हो जाएगा, थर्टीन, ये तो बड़ा हो रहा है नाइन पे तो मीन्स एट से ही लेना पड़ेगा। तो जब हम यहाँ एट लेते हैं तो हमारा कितना आता है, one one eight four. Minus करो तो देखो कितना अभी मीन्स क्योंकि अब आगे नहीं है तो मेरा कुछ ना कुछ रिमाइंडर बच जाएगा, कोई बात नहीं, ठीक है। अब आप यहाँ देखो थ्री में से फोर माइनस नहीं होते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ से यहाँ पर रह गए हैं टू, यहाँ पर वन बोरो किया तो टेन, उस टेन में से यहाँ रह गया नाइन और यहाँ हो जाएगा थर्टीन। थर्टीन में से फोर माइनस करो तो कितना आता है नाइन, नाइन में से एट माइनस करो तो कितना आता है वन, टू में से वन माइनस करो तो कितना आता है वन, ठीक है। ये हो गया। अब एक बार आप स्टेटमेंट दोबारा से देखें क्या बोला उन्होंने। <clears throat> Find the least number which must be subtracted from six thousand two hundred three to obtain a perfect square. अब आप ये देखो, मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ कि इससे पहले जो हमने क्वेश्चन किए थे, अब आप यहाँ देखो, जैसे आपके पास ये क्वेश्चन दिया था, ये फर्स्ट में से मैंने उठाया है, जो आपका इसी उसका फर्स्ट वर्कशीट में लास्ट ले लेती हूँ, ठीक है। अभी इससे पहले यही किया था। अब आप ये देखो, क्योंकि ये जो नंबर दिए हुए थे, जब आपने इसका स्क्वायर रूट फाइंड किया था तो पूरा पूरा मीन्स ये कैंसिल हो गया था, कंप्लीट हमारे पूरी डिवीजन हो गई थी, ठीक है। तो इसका मीनिंग क्या हुआ था कि ये जो नंबर दिया हुआ था ये एक परफेक्ट स्क्वायर था, तभी तो हमने जब इसका लॉन्ग डिवीजन से स्क्वायर रूट निकाला तभी तो जीरो आया ना। मीन्स ये जो नंबर दिया हुआ था वो आपका परफेक्ट स्क्वायर था। ये फाइव सेवन जो आपके क्वेश्चन नंबर वन के सारे दिए हुए ना पार्ट, वो सारे ही परफेक्ट स्क्वायर हैं, क्योंकि सब में ही यहाँ पर नीचे जीरो आ जाती है, ठीक है। लेकिन हमारा ये जो नंबर दिया हुआ है, जब हमने इसकी लॉन्ग डिवीजन से इसका फाइंड किया, ये तो कंप्लीट डिवाइड ही नहीं हुआ, ये रह गया है, ठीक है। लेकिन उन्होंने क्या कहा है कि चलो मान लो कि ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, लेकिन आपको इसको कन्वर्ट करना है एक परफेक्ट स्क्वायर में से, और वो कैसे करना है कि कुछ ना कुछ उसमें से हमें क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है। तो इसमें से क्या सब्ट्रैक्ट करें, देखो अब इसमें हमें कोई रट्टा तो लगाना नहीं है कि क्या करें इसके लिए, कोई ऐसे हमें क्वेश्चन को याद तो नहीं करना है, हमें सिर्फ समझना है उसको। उसके लिए देखो, अगर मान लीजिए कि ये परफेक्ट स्क्वायर होता तो आप बताओ यहाँ पर जीरो आती ना, वन हंड्रेड नाइनटीन आपका रिमाइंडर नहीं रह जाना था, आपका यहाँ पर क्या आ जाना था, जीरो आ जाना था। मीन्स आपके लिए क्या दिक्कत कर रहा है, ये जो रिमाइंडर है ये रिमाइंडर नहीं होना चाहिए।
मीन्स हमें इसी को ही हटाना पड़ेगा। हटाना मैथ में हटा, हटाते कैसे हैं, रिमूव कैसे करते हैं, सब्ट्रैक्ट करके ही करते हैं ना। तो हम ये जो सिक्स टू ज़ीरो थ्री है इसमें से क्या सब्ट्रैक्ट करेंगे, वन हंड्रेड नाइनटीन, ठीक है, ये हमें सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा इसमें से, ठीक है। तो अब इसमें से सब्ट्रैक्ट करो, थर्टीन में से नाइन, यहाँ थ्री में से नाइन नहीं होता तो अब यहाँ से स्टार्ट करना पड़ेगा। यहाँ वन रह जाएगा, ज़ीरो का बन जाएगा टेन और यहाँ बन जाएंगे थर्टीन, ठीक है। थर्टीन में से नाइन माइनस करो कितना हो जाएगा फोर, नाइन में से वन माइनस करेंगे कितना हो जाएगा एट, वन में से वन ज़ीरो और यहाँ रह जाएगा सिक्स, ठीक है, सिक्स ज़ीरो एट फोर। तो ये हमारा क्या बन जाएगा, एक परफेक्ट स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है, होगा। उन्होंने बोला था ना find the least number which must be subtracted from six two zero three to obtain a perfect square. तो वो लीस्ट नंबर कौन सा है, वन हंड्रेड नाइनटीन, ठीक है। आप चाहो तो यहाँ पर लिख भी सकते हो least number which is subtracted <clears throat> one hundred nineteen. तो ये नंबर आ गया था, हमने उसको क्या कर दिया, सब्ट्रैक्ट। अब एक पार्ट हो रहा है इस क्वेश्चन का, also find square root of the number so obtained, कि ये जो आपका नंबर आपने ऑब्टेन्ड कर लिया है आपको इसका स्क्वायर रूट भी, भी दोबारा से फाइंड करके दिखाना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको इधर नीचे कर देती हूँ, ठीक है। आपके पास बहुत सारा स्पेस है, यहाँ पर आप दोबारा से कर दीजिए सिक्स ज़ीरो एट फोर, ठीक है। सेम अब उसी पैटर्न पे चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एक नंबर ऐसा लिखना है, इससे छोटा होना चाहिए, eight eight are sixty four बड़ा हो जाएगा, तो यहाँ से लिखेंगे सेवन सेवन ज़ार फोर्टी नाइन, ठीक है। माइनस करें, जीरो में से नाइन नहीं होते तो वन बोरो करो, वन में से नाइन माइनस होंगे, टेन में से नाइन माइनस होंगे वन, फाइव में से फोर माइनस होगा वन, और यहाँ से ले लेंगे एट्टी फोर। ये पेयर हमारा पूरा नीचे आ गया ये वाला, ठीक है। अब जितना आपका आंसर आया उसको टू से मल्टीप्लाई करो, सेवन टू ज़ार फोर्टीन। अब एक नंबर यहाँ लिखना है, ठीक है। अब आप देखो वन फोर के पीछे यहाँ लिखना है। आप ये देखो एट पे हमारा कितना आया था, एट से जब हमने मल्टीप्लाई किया था तो कितना आया था वन वन एट फोर, वही हमारा आंसर है। तो हम यहाँ लिख देंगे एट और यहाँ पर भी एट, वन वन एट फोर, और ये क्या हो जाएगा पूरा, ठीक है, सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। अब आप यहाँ एक इम्पोर्टेंट चीज़ देखो, जिस नंबर पे आपका पहले जो आंसर आ रहा होता है ना वही आपका आंसर बनता है, ठीक है, ये चीज़ याद रखनी है। तो यहाँ से हमारा आंसर क्या आ जाएगा, इसमें दो आंसर बनेंगे। एक तो उन्होंने बोला था कि क्या नंबर आप सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो हमने क्या नंबर सब्ट्रैक्ट किया है वन वन नाइन, और एक उन्होंने बोला था जो आपका रिजल्टिंग नंबर आ जाएगा उसका आपको स्क्वायर रूट फाइंड करना है। तो स्क्वायर रूट फाइंड करके हमारा आंसर कितना आता है सेवेंटी एट, ठीक है। तो इस वीडियो में यही ये, ये मैंने आपको क्वेश्चन नंबर टू करवाया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.